नमस्कार स्वागत है आपका फल्मे बीट में आपके साथ मैं हुद्ध पिकाने आल क्या ये आमिर की बेटी का बॉइफरेंट है? दरसल ये हम नहीं कह रहे बलकि ये कहना है शोचल मीडिया यूजर्स का बॉलिवुड सुपरस्टार आमिर खान का बेटा जुनेर पिछले दिनों अपने बॉलिवुड डेब्यू को लेकर सुर्ख्यों में था बैरहाल अप उनकी बेटी एरा खान को लेकर खबने सामनी आई है आमिर खान की बेटी एरा ने शोचल मीडिया अकाउंट से एक तस्वीर पोस्ट की है जिसके बाद वो चडशाओं में आ गई है दरसल उन्होंने अपने अकाउंट से एक तस्वीर शियर की है जिसमें वो मिशाल कपलानी नाम के लड़के के साथ नजर आ रही है खबरों की माने तो ये रड़का कोई और नहीं बलकि आमिर खान की बेटी एरा खान का बॉइफरेंट है एरा ने इस तस्वीर के साथ कैप्शन में लिखा है उमीद है कि बसंद की तुम्हारी छुटियां धूप और मुस्कान से परिपूर रही होगी आपको बता दें कि आमिर खान की बेटी ने जैसे ही तस्वीर शियर की इस पर उनके फॉलवर्स ने कमेंट करना शुरू कर दिया फैंस ने इरा से पूछा क्या ये तुम्हारा बॉइफरेंट है एक यूजर ने लिखा ये मिशेल तुम बहुत लगी हो कभी भी उसका दल मत ोड़ना आपको बता दू कि वो मेरा पहला क्रश है जब मैंने उसे अपने पिता के साथ देखा था बैरहाल ईरा खान के इस तसफिर को फैंस काफी पसंद कर रहे है और फैंस इस तसफिर को लेकर इरा से सवाल भी पूछ रहे हैं फैन्स से जानना चाहते हैं क्या ये सच में इरा खान का बॉइफरिंट है बैरहाल इरा खान ने अपने अकाउंट से पहली बार कोई ऐसी तस्वीर शेयर की है आपको बता दें कि इरा खान ने भले ही पॉलिवूट में एंट्री ना की हो लेकिन उनके फॉलोवर्स की तादा काफी जादा है आमिर खान की बेटी होनी की वछह से फैन्स उनके बारे में जादा से जादा जानना चाहते हैं पशले साल आमिर खान को इरा के साथ एक तस्वीर शेयर करने के लिए शोशल मीडिया पर ट्रॉल भी किया गया था शोशल मीडिया पर यूजर्स ने आमिर को तस्वीर के लिए कोशा और कहा कि रमजान के दुरान ऐसी तस्वीर शेयर क्या जाना गलत है तमाम यूजर्स ने आमिर को लतारना शुरू कर दिया और हजारों भर्दे कमेंट्स आमिर की पोस्ट पर किये गए बेरहाल बात अगर आमिर खान के बेटे की की जाए तो आमिर खान ने अपने बड़े पर इस पर बात की थी आमिर खान ने कहा था कि मुझे लगता है ये सिर्फ उसी पर नरभर करता है कि उसे अपनी जिंदगी में खुद ही आगे बढ़ना चाहिए और खुद ही अपने फैसले लेने चाहिए वैसे एरा खान की सस्वीर पर आपका क्या रियाक्शन है हमें कमेंट करके ज़रूर बताईएगा खेर हमारे इस वीडियो में बस इतना ही लेकर बाकी वीडियोस के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा